नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। B.Ed अभ्यर्थी और सरकार के बीच द्वंद अभी भी बरकरार है। बता दें कि B.Ed अभ्यर्थियों की रिट याचिका की सुनवाई Supreme Court में आज टल गई। न्यायालय ने सुझाव भी दिया है। आखिरकार Supreme Court ने ये सुनवाई का जो तिथि है वो क्या निर्धारित की क्या और ये सुनवाई जो है वो क्यों टली, ये पूरा मामला क्या है, आइए आपको बताते हैं। प्राथमिक शिक्षक भर्ती में B.Ed अभ्यर्थियों को शामिल करने से जुड़ी याचिका पर शुक्रवार को Supreme Court में सुनवाई टल गई। इसे लेकर B.Ed अभ्यर्थियों की ओर से Supreme Court में रिट याचिका दायर की गई थी। इस पर शुक्रवार को सुनवाई होनी थी, लेकिन सुनवाई टल गई। जस्टिस एस एस बोपन्ना और एम सुंदरेश की खंडपीठ में सुनवाई टलने से B.Ed अभ्यर्थियों का इंतजार और लंबा खिंच गया है। बिहार में एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की बहाली निकाली गई है। इसमें कक्षा एक से पाँच तक उन्यासी हजार नौ सौ तिरालीस पदों पर शिक्षकों की बहाली होनी है। हालांकि Supreme Court ने पहले ही राजस्थान से जुड़े एक मामले में कहा है कि B.Ed अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक के रूप में शामिल नहीं किया जा सकता है। इसी आधार में बिहार में भी B.Ed अभ्यर्थियों को कोर्ट से पहले ही झटका लग चुका है। हालांकि एक बार फिर से इसे लेकर रिट याचिका दायर की गई है। इसकी सुनवाई को लेकर जस्टिस ए एस बोपन्ना और एम सुंदरेश की खंडपीठ ने वापस से अनिरुद्ध बोस के बेंच जाने की सलाह दी है। जस्टिस अनिरुद्ध बोस ने ही राजस्थान मामले में फैसला दिया था कि डीएलएड पास अभ्यर्थी ही प्राइमरी स्कूल में शिक्षक बन सकते हैं। ऐसे में आज की सुनवाई टलने से एक बार फिर से B.Ed अभ्यर्थियों का इंतजार और ज्यादा लंबा हो गया है। बिहार में एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की बहाली निकाली गई। इस बहाली में प्राइमरी स्कूल में क्लास वन से फाइव तक seventy nine thousand nine hundred forty three, nine से टेन के लिए thirty two thousand nine hundred sixteen और इलेवन से ट्वेल्व के लिए fifty seven thousand six hundred and two पदों पर बहाली निकाली गई थी। बीपीएससी के शिक्षक बहाली 2023 के लिए परीक्षा भी ले ली है और इसमें करीब 6 लाख अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। इसमें B.Ed अभ्यर्थी की संख्या करीब तीन लाख नब्बे हजार थी। ऐसे में इन B.Ed अभ्यर्थियों की उम्मीद अब Supreme Court पर टिकी है। तो देखिए, B.Ed अभ्यर्थियों को भी प्राथमिक शिक्षक में शामिल करने के लिए ये रिट याचिका जो है वो Supreme Court में दायर की गई थी और Supreme Court में आज सुनवाई हुई, लेकिन अभी भी इस पर कोई फैसला नहीं सुनाया गया और Supreme Court ने अपने फैसले को जो है वो, Supreme Court ने सुनवाई को जो है वो टाल दिया। यानी अभी भी B.Ed अभ्यर्थियों को इंतजार करना होगा और उनका द्वंद्व अभी भी बरकरार रहेगा। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। अभी वीडियोस अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News4Nation।